ALLAHABAD UNIVERSITY की पहली ऑफिशियल कट ऑफ, ये वो कट ऑफ है कैंडिडेट जिसके बाद अब ये डिसाइड होता है कि आपको पहले राउंड के लिए मेन कैंपस में अलाउ किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा। खैर ये आखिरी कट ऑफ नहीं होती है, ये जो आपकी कट ऑफ होती है इससे ये होता है कि पहले राउंड में किन कैंडिडेट को अलाउ किया जाएगा, पहले राउंड में कौन से कैंडिडेट मेन कैंपस में एडमिशन पाएंगे किसी भी कोर्स के लिए, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीए एलएलबी, किसी भी कोर्स के लिए उनको मेन कैंपस अलॉट होता है। ये बहुत बड़ी खबर है आप सभी के लिए कि आपकी ऑफिशियल कट ऑफ जल्द ही जारी होने वाली है। कैंडिडेट यहां पर एक सवाल आता है कि जो भी कट ऑफ आपको अभी तक मिल रही है वो आपको कहीं से भी मिल रही है, मैं आपको बता रहा हूं कहीं से और आप देख रहे हैं, किसी वेबसाइट से आप देख रहे हैं, गूगल पर आप सर्च कर रहे हैं, कहीं से भी आप देख रहे हैं, लेकिन क्या है कि जो भी डाटा आपके पास अभी है ये एक एक्सपेक्टेड डाटा है। जब से मैंने आपको कट ऑफ बताया है आप सभी के यही सवाल है, सर मेरा नंबर कम है, मेरा नंबर ज्यादा है। तो कुछ लोग हैं जो ओवर एक्साइटमेंट में हैं और कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो थोड़ा सा डिप्रेस हैं। मैं उनको हमेशा समझाता हूं कि आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है, क्योंकि ये जो भी डाटा आपको जहां से भी मिल रहा है कोई भी बहुत बड़ा ज्ञाता नहीं है, बस क्या है कि पिछले साल के डाटा से आपको जानकारी दी जा रही है। और इस वर्ष आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है आपकी कट ऑफ को लेके कि आवेदन भी कम हुए हैं। ALLAHABAD UNIVERSITY के लिए कैंडिडेट उतना ज्यादा भी अभी तक आवेदन नहीं हुआ है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। अभी तक सिर्फ 30,000 कैंडिडेट ही ऐसे हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन के बाद पेमेंट किया है अपना, और जो भी कैंडिडेट टोटल जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो लगभग 42,000 के आसपास का डाटा है आपके टोटल रजिस्ट्रेशन का। तो आपको ये चीज ध्यान रखना है कि रजिस्ट्रेशन अभी इतना ज्यादा नहीं हुआ है कि आपको बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत है या बहुत ज्यादा कंपटीशन रह सकता है। तो आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखना है, जो भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो सिर्फ क्या है, सिर्फ आपकी तसल्ली के लिए कि आपको एक तसल्ली हो जाए कि हाँ ठीक है मेरा नंबर इतना है। अब मान लीजिए मैं किसी भी कोर्स के लिए आपको 500 नंबर की कट ऑफ बताया हूं, जिसकी वीडियो आप पिछली वीडियो में देख सकते हैं, जो कि मैंने आपको कट ऑफ बताया था, पहली कट ऑफ मैंने आपको दिया था। इसके बाद भी अभी जो भी एनालिसिस होगी, प्रॉपर एनालिसिस मैं आपको और भी वीडियोज में दूंगा, क्योंकि लगातार रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, लगातार चीजें और निकलकर सामने आ रही हैं कि आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो इसको लेकर जो भी मैंने आपको डाटा दिया, यदि मैंने आपको अपने डाटा में, अपनी वीडियो में मैंने आपको बताया है कि 500 नंबर आपका कट ऑफ जाएगा, तो यदि आपका 480 है, 470 है, तब भी आप अपनी उम्मीद रखिए, आप मेन कैंपस के लिए फिर भी ट्राई करिए, आप काउंसलिंग करिए। अभी से आप डिप्रेस हो जाएंगे, अभी से आप परेशान हो जाएंगे, अभी से आप अपने कदम पीछे खींच लेंगे तो दिक्कत बहुत बड़ी होने वाली। और एफिलिएटेड कॉलेज के लिए तो कैंडिडेट मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, कितने भी आपके कम नंबर हो आपका एडमिशन हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है कि एफिलिएटेड कॉलेज में आपका एडमिशन नहीं होगा। इस वर्ष अच्छे से अच्छे एफिलिएटेड कॉलेज में कम से कम नंबर वाला कैंडिडेट एडमिशन ले सकता है। इसका आप ध्यान रखें कि कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इसीलिए आपको परेशान नहीं होना। मेन कैंपस भी आपको मिलेगा कैंडिडेट, आपको बिल्कुल भी चैनल से जुड़े रहना है। ALLAHABAD UNIVERSITY की जो भी न्यूज होगी, जो भी उनकी काउंसलिंग रिलेटेड न्यूज होगी, क्योंकि आपकी जो कट ऑफ है, जो आपकी ऑफिशियल कट ऑफ है, वो 26 से 28 तारीख के बीच में जारी हो जाएगी।
ऑफिशियल कट ऑफ जैसे ही आती है मैं इस चैनल पर आपको बताऊंगा कि आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ, पहले राउंड में आपको सीट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। 26 से 28 तारीख, ये डेट आप याद रखेंगे, इसी डेट के बीच में क्या होगा, आपकी पहली ऑफिशियल कट ऑफ जारी हो जाएगी। इस खबर को आप जरूर ध्यान में रखें। और एक चीज की अभी आप परेशान ना हो, जो भी बता रहा है, जो भी अपनी वीडियो में बता रहा है, स्वयं मैं भी इस टाइम पर गलत हूं कट ऑफ को लेकर, तो आपको इस चीज को लेकर परेशान नहीं होना है। जो भी है सिर्फ एक एक्सपेक्टेड डाटा है। हाँ, ये अलग बात है कि वो चीजें 10 नंबर 15 नंबर ही आगे पीछे होंगी, ये मैं आपके साथ कह सकता हूं। जो कुछ भी मैंने बताया है वो ज्यादा से ज्यादा 20 नंबर तक ही उसमें अंतर होता है। अक्सर जो पिछले वर्ष मैंने काउंसलिंग के बारे में जिन कैंडिडेट को बताया था वो इस चीज को समझते होंगे यदि वो वीडियो को देख रहे हैं तो। क्या है कि ये चीजें आपके साथ होती ही होती हैं, लेकिन फिर भी परेशान नहीं होना है आपको, क्योंकि आवेदन क्या है, आवेदन इतने ज्यादा नहीं है कि आपको अभी परेशानी की कोई जरूरत है। और 40,000 से ज्यादा आवेदन होंगे भी नहीं, ये भी आप समझिए कि जो फाइनल रजिस्ट्रेशन और पेमेंट के बाद वाला जो रजिस्ट्रेशन होगा वो 40,000 से ज्यादा का नहीं होने वाला। मेरे हिसाब से ये आवेदन 35,000 तक ही जाएगा, 30 से 35,000 ज्यादा से ज्यादा होगा आवेदन, क्योंकि अब बहुत ज्यादा स्लो हो चुका है। अब आवेदन, अब कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के बाद पेमेंट और रजिस्ट्रेशन करना, ये सारी चीजें अब स्लो हो चुकी हैं। रजिस्ट्रेशन कम होने की मुख्य वजह है कैंडिडेट ये है कि ALLAHABAD UNIVERSITY ने कुछ चीजें गलती हुई है उनसे कि उन्होंने एलिजिबिलिटी में थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गए थे वो, जिसकी वजह से आवेदन कम हुए हैं। अब देखते हैं कि क्या वो एलिजिबिलिटी में कुछ चेंज करते हैं। यदि ऐसा हो सकता है कि रजिस्ट्रेशन कम होता है तो वो एलिजिबिलिटी में थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। खैर, इसके लिए मैं अभी आपको कोई भी बात नहीं बता रहा हूं, इसके लिए मैं श्योर नहीं हूं कि एलिजिबिलिटी में कोई चेंज होगा और शायद ना भी हो, क्योंकि यूनिवर्सिटी जनरली ऐसा करती नहीं है। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है कि कोई भी चेंज अगर होता है, कोई भी एलिजिबिलिटी में कोई भी चेंज होता है, तो शायद आवेदन और ज्यादा बढ़ सकते थे और आवेदन होते और भी ज्यादा कैंडिडेट इंटरेस्टेड होते ALLAHABAD UNIVERSITY में एडमिशन के लिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको यही संदेश दूंगा कि आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें, टेलीग्राम ग्रुप को जो डिस्क्रिप्शन में जिसका लिंक है उसको ज्वाइन करें। किसी भी खबर के लिए इस चैनल से जुड़े, सबसे विश्वसनीय चैनल ALLAHABAD UNIVERSITY और सभी सेंट्रल और यूपी की जितनी भी स्टेट यूनिवर्सिटी हैं उन सभी के एडमिशन प्रोसेस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप मुझे फॉलो जरूर करें इंस्टाग्राम पर, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।